हेलो फ्रेंज चलिए आज हम सीखेंगे इस पूर्ट बरा बनानी तो यह हम 40 साइज के लिए बनाएंगे तो यह देखिए आप सबसे पहले आप अपनी पसंद का कोई भी कपड़ा ले लेंगी यह आपके पास पुरानी टी शेर्ट या पुराना कुर्ता या बलाउच का कोई भी फीस हो आप उससे बना सकती है तो यह मैंने बलाउच का फीस लिया है तो यह देखिए मैंने कपड़े को इस तरह से फोल्ड क्या है यह देखिए एक बार मैंने इस तरह से फोल्ड कर लिया और एक बार हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे तो ये हमारी हमाय पर हमारी पर ही देकmiyor कि इस तरह कि एबदय की कि परिशल्ट करके तय बना ली है तो मुद्धित लबाई लएगि 이 साडे टेरां से और परहने हैं तेरा पॉंट फाइप इंच हमें इसकी लंबाई लेनी है यह देखिए और इसकी चोड़ाई हमें ग्यारा इंच लेनी है ग्यारा इंच लेनी है के लिए कंधे के लिए यह देखिए हमें कि शड़े छे इंच पर इसकी लिए निसान लगाना है यह देखिए छे पॉंट फाइफ इंच और नीचे के लिए हमें कि शे इंच पर निसान लगाना है यहां पर फाइफ इंच पर इहां पर गले के लिए निसान लगाएंगे और नीचे के लिए 5 इंच 5 पॉंट 5 इंच पर गले के लिए निसान लगाएंगे नीचे के लिए यह देखिए 5 पॉंट 5 इंच इधर से हम इस निसान को इस तरह से मिला देंगे और यहां पर गुलाई में इस तरह से एक इंच गुलाई में लेंगे तो अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे जो इसकी कर देंगे तो इसकी कर दो डप्रता है कर दोग दो कि यह देखिए हमने इसकी कटिंग कर ली है कि इस तरब से हमें कट कर लेना है तो यह देखिए हमारे यह इस तरह से चार पार्ट निकले हैं दो-दो के तो अब हम इनकी सिलाई करेंगे तो सिलाई हमें कैसे करना है तो यह देखिए सबसे पहले हम यहां से लेकर साइड से लेकर यहां से लेकर यहां तक और यहां से लेकर यहां तक यहां से लेकर यहां तक चार तरफ हमें शिलाई लगाने लेनी है और नीचे की तरफ हमें शिलाई नहीं लगानी है इसी तरह हम दोनों पार्टों पे शिलाई लगा लेते हैं तो यह देखिए मैंने दोनों पे शिलाई कर ली है तो अब हम इस तरह से इसे सीधा करेंगे यह देखिए यहां से हम इसे सीधा कर लेते हैं इस तरह से हम दोनों तरफ से इससे सीधा कर लेते हैं यह हमारा सीधा हो गया है हमने दोनों पर्तों को इसी तरह से सीधा कर लिया है तो अब हमें करना क्या है तो हम यहां से दोनों पर्तों को लगा के जोड़ लेते हैं हमने दोनों तरफ लगा लिए है अब हम इसे सीधा करके अब नीचे से हमें इसे फोल्ड करना है तो यह देखिए यहां से हमें यह देखिए एक बार इस तरह से फोल्ड करेंगे और एक बार इस तरह से तो यहां पर हमें दो बार फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है यह देखिए यह देखिए हम यहां पर सिलाई लगा लेते हैं दोनों पर यह देखिए हमने नीचे भी शिलाई लगा लिए तो अब हमें नीचे डालने के लिए लास्टिक लेनी है तो इलास्टिक हमें यह देखिए लास्टिक की लंबाई हमें शोलाइंच लेनी है यहां पर यह देखी हम लास्टिक की लंबाई सोलाइंच लेंगे यहीं से हम कट कर लेते हैं दोनों तरब को हमें सोलाइंच ही लास्टिक लेनी है तो इसे हम अब सेप्टिव पिन से इसके अंदर डालेंगे यहां पर यह देखी हम इस तरह से शेप्टिव पिन से इसके अंदर डाल देंगे कि देखी हमने इसे इसके अंदर डाल दिया है और दोनों तरह हम यहां पर इसलाई लगा लेंगे इधर भी और इधर भी कि इससे हमारी इलास्टिक निकले नहीं तो इसी तरह हम इधर भी लास्टिक डाल लेते हैं सेप्टी पिन से यह देखी हमने दोनों पर्तों में लास्टिक डाल ली है और यहां पर साइड में हमने सिलाई लगाई है जिससे हमाई लाइश्टिक बहार नहीं निकले तो अब हम इसमें साइडों में सिलाई लगा लेते हैं यहां से यहां तक हम सिलाई लगा लेते हैं हमें दोनों तरफ से एक एक इंची दबाना है तो चलिए हम दोनों तरफ से अच्छे से सिलाई लगा लेते हैं यह देखिया हमने साइडों कि पाली है भाइम में इसे सीधा रहें डूट करेंगे हुआ हमारी 20-40 सरी के लिए भाप बनके तयार हो गई है इसे देखिए हमारे चाली साइज के लिए भाप बनके तयार हो गई है तो देखने में काफी शुंदर लग रही है और पहने में भी इसकी फिटिंग बहुत अच्छी आती है तो प्लीज अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ कमेंट करकी जरूर बताएं कि आप को 40 चाइज वाली ब्रा केसी लगी